हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग, स्वागत है आप सबका SHIVKRUPA CLASSES पर। मैं महेश सर आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों ये वीडियो हमारा एसएससी एमटीएस व हवलदार एग्जाम 2023 का टेस्ट सीरीज नंबर तीन है, जिसमें हम लोग सामान्य ज्ञान के जीके व जीएस के महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व करेंगे और देखेंगे कि यहाँ से हमारे कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। दोस्तों ये सारे टेस्ट सीरीज हमारे आपके एसएससी एमटीएस व हवलदार एग्जाम के संभावित प्रश्नों पर बनाए जा रहे हैं। तो दोस्तों आप लोग इन्हें कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करें, क्वेश्चंस कम सही होने पर पुनः टेस्ट सीरीज का रिवीजन करें ताकि होने वाली एसएससी एमटीएस और हवलदार एग्जाम के लिए आप लोग पूर्ण से प्रिपेयर रहें। तो चलिए दोस्तों ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग एसएससी एमटीएस और हवलदार एग्जाम 2023 के टेस्ट सीरीज नंबर तीन को सॉल्व करना शुरू करते हैं। दोस्तों हमारा पहला क्वेश्चन है, very very important question. Question है दोस्तों, भारतीय नागरिकों को प्राप्त मूल अधिकारों की संख्या है। तो थोड़ा सा यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं दोस्तों। हम लोग जानते हैं कि प्रारंभ में भारतीय संविधान द्वारा हम लोगों को सात मौलिक अधिकार दिए गए थे, लेकिन चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकार से हटाकर एक विधिक अधिकार बना दिया गया। तो अब दोस्तों वर्तमान में मूल अधिकारों की संख्या टोटल छः है, जो कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद बारह से लेकर अनुच्छेद पैंतीस तक है और ये संविधान का भाग तीन है। तो हमारा आंसर होगा दोस्तों भारतीय नागरिकों को प्राप्त मूल अधिकारों की संख्या छः है, यानी कि विकल्प नंबर बी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। दोस्तों उम्मीद करते हैं कि ये क्वेश्चन आप लोगों को पूरी तरह से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर दो को। दो नंबर क्वेश्चन है दोस्तों जनरल साइंस का। खाना पकाने की गैस यानी कि कुकिंग गैस में निम्नलिखित में से कौन कौन सी गैस मिली होती है? तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों ब्यूटेन और प्रोपेन, यानी कि विकल्प नंबर सी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे तीन नंबर क्वेश्चन को। क्वेश्चन है दोस्तों, महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? दोस्तों बौद्ध धर्म और जैन धर्म ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं दोस्तों। आप लोग देखेंगे कि हर शिफ्ट में यहाँ से आपको क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, इसलिए धीरे धीरे करके दोस्तों सारे क्वेश्चंस को जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं इर्द गिर्द जितने भी क्वेश्चन बनाए जाते हैं उनके हम लोग पूरी तरह से कवर करने का प्रयास करेंगे। चलिए दोस्तों इस क्वेश्चन को यहाँ पे सॉल्व करते हैं। महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? तो इसका सही आंसर होगा सारनाथ, यानी कि विकल्प नंबर सी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। दोस्तों महात्मा बुद्ध ने अपना उपदेश सारनाथ में दिया था, जो कि धर्म चक्र परिवर्तन के नाम से जाना जाता है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर फोर को। गायत्री मंत्र, प्रसिद्ध गायत्री मंत्र किस वेद में है? तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों ऋग्वेद में, यानी कि विकल्प नंबर ये यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। थोड़ा दोस्तों इसके इर्द गिर्द और भी जो क्वेश्चन बनते हैं हम लोग चर्चा कर लेते हैं, धीरे धीरे इसे हम लोग दोस्तों पूरी तरह से हर टॉपिक्स को कवर करने का प्रयास करेंगे। दोस्तों प्रसिद्ध गायत्री मंत्र ऋग्वेद से लिया गया है। यजुर्वेद में दोस्तों ये एक गद्य एवं पद्य वाला वेद है, यानी पूछा था दोस्तों कौन सा वेद यानी कि कौन से वेद की रचना गद्य व पद्य दोनों में की गई है? तो हमारा सही आंसर होगा यजुर्वेद। सामवेद के बारे में बार बार पूछा जाता है दोस्तों कि भारतीय संगीत का जनक है, तो कौन सा वेद है? सामवेद है। अथर्ववेद दोस्तों ये कर्म कांड प्रधान ग्रंथ है जिसमें तंत्र मंत्र जादू टोना ये सब चीजें वर्णित हैं। चलते हैं फाइव नंबर क्वेश्चन पे। क्वेश्चन दोस्तों, सोमनाथ मंदिर को किस मुस्लिम आक्रमणकारी ने लूटा था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, वनडे एग्जाम का फेवरेट क्वेश्चन है। तो हमारा सही आंसर होगा महमूद गजनबी ने, यानी कि विकल्प नंबर बी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे सिक्स नंबर क्वेश्चन को। क्वेश्चन है दोस्तों, प्लासी की लड़ाई किन दो पक्षों के बीच हुई थी? प्लासी की लड़ाई किन दो पक्षों के बीच हुई थी? तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों सिराजुद्दौला एवं अंग्रेजों के बीच में। दोस्तों प्लासी की लड़ाई सिराजुद्दौला यानी बंगाल के नवाब वह अंग्रेज के बीच में हुई थी और जिसके अंग्रेजों के सेनापति थे रॉबर्ट क्लाइव। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, यानी सिराजुद्दौला व रॉबर्ट क्लाइव के बीच में हुई थी, जिसमें सिराजुद्दौला की पराजय हुई थी। आगे चलेंगे हम लोग सेवन नंबर क्वेश्चन में। क्वेश्चन है दोस्तों, ओजोन परत पृथ्वीवासियों की रक्षा करती है, तो किससे रक्षा करती है? सूर्य से निकलने वाली अल्ट्रावायलेट किरणों से। और दोस्तों ये समताप मंडल में पाई जाती है। क्या? ओजोन परत का विस्तार समताप मंडल में है। अब थोड़ा सा यहाँ और चर्चा कर लेते हैं। सबसे नीचे कौन सा मंडल है वायुमंडल का? वो है क्षोभ मंडल, उसके बाद में मध्य मंडल, उसके ऊपर समता समताप मंडल, सॉरी दोस्तों सबसे नीचे क्षोभ मंडल, उसके बाद समताप मंडल, फिर बीच में मध्य मंडल, उसके ऊपर आयन मंडल, लास्ट में है सबसे ऊपर बहिर्मंडल। अब थोड़ा और इसकी डीपली चर्चा कर लेते हैं। सबसे निचला हमारा क्षोभ मंडल है, बादल इसी में बनते हैं और वर्षा इसी में होती है। क्षोभ मंडल के ऊपर चलेंगे तब पड़ेगा दोस्तों समताप मंडल। समताप मंडल में ही ओजोन परत परत का विस्तार है। उसके ऊपर चलेंगे मध्य मंडल, मध्य मंडल के ऊपर चलेंगे आयन मंडल, जिसमें रेडियो किरणों का प्रसारण होता है, और लास्ट में है दोस्तों बहिर्मंडल। आगे चलेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर एट की ओर। धीरे धीरे दोस्तों हम लोग और डीपली जाने की प्रयास करेंगे, जिनके इर्द गिर्द हमारे क्वेश्चंस बनते हैं। क्वेश्चन है दोस्तों, भाखड़ा नांगल किस नदी पर बनाई गई है? तो इसका सही आंसर होगा सतलज नदी, यानी कि विकल्प नंबर बी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। भाखड़ा नांगल परियोजना बार बार पूछा गया क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान रखेंगे आप लोग। नाइन नंबर क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, भारत में पहली पंचवर्षीय योजना कब शुरू की गई? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा दोस्तों आपके एग्जाम के लिए, पंचवर्षीय योजना। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा दोस्तों एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी, यानी कि विकल्प नंबर बी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। भारत में पहली पंचवर्षीय योजना एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन में प्रारंभ की गई थी। ध्यान रखेंगे दोस्तों, इससे संबंधित जितने हमारी बारहवीं पंचवर्षीय है हर क्वेश्चंस को दोस्तों हम लोग कवर करने का प्रयास करेंगे और आप लोग भी देखेंगे दोस्तों ये सब इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, हर शिफ्ट में यहाँ से क्वेश्चंस आप लोगों को मिलेंगे। दस नंबर क्वेश्चन देखेंगे हम लोग।
भारत में सबसे पहले मानव विकास रिपोर्ट यानी कि HDI human development index जारी करने वाला राज्य है तो वह है दोस्तों मध्य प्रदेश, यानी कि विकल्प नंबर सी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। सब्सक्राइब करें दोस्तों आप हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES को इसी तरह के वीडियोस के लिए। अलेवन नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कहाँ से कर्क रेखा गुजरती है? गुजरती हमें बताना है, चार राज्य हमारे सामने हैं। तो दोस्तों भारत के आठ राज्यों से होकर कर्क रेखा गुजरती है। और दोस्तों कर्क रेखा ये साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ एक अक्षांशीय रेखा है। अब हम आठ राज्य की बात करें दोस्तों तो कौन कौन से राज्य से गुजरती है? गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। एक क्रम से है दोस्तों पश्चिम से पूर्व जो कर्क रेखा गुजरती है। तो इसमें विकल्प में देखेंगे तो कौन से मिल रहा है? बिहार से गुजरती नहीं, उड़ीसा से गुजरती नहीं, उत्तर प्रदेश से गुजरती नहीं, गुजरती है गुजरात से, यानी कि विकल्प नंबर ये यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। अब यहीं पर हम लोग थोड़ा सा आईएसटी के बारे में बात करेंगे, यानी इंडियन स्टैंडर्ड टाइम, भारतीय मानक समय, जो कि एक देशांतरीय रेखा है और ये भारत का प्रामाणिक समय दोस्तों इसे माना जाता है। और ये भारत के पांच राज्यों से होकर गुजरती है, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश। यानी कर्क रेखा आठ राज्य और आईएसटी ये है पांच राज्य। ध्यान रखेंगे दोस्तों, बार बार पूछे जाते हैं सारे क्वेश्चंस, बार बार हम लोग इसका रिवीजन भी करेंगे दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुएज नहर किन दो सागरों को जोड़ती है? यहाँ दो क्वेश्चन पर हम लोग चर्चा करेंगे। सबसे पहले इसका आंसर करते हैं। सुएज नहर किन दो सागरों को जोड़ती है? तो हमारा सही आंसर होगा भूमध्य सागर को लाल सागर से, यानी कि विकल्प नंबर ये यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। अब पनामा नहर के बारे में बात कर लेते हैं। तो दोस्तों पनामा नहर जो दो महासागरों को जोड़ती है वो है अटलांटिक महासागर को प्रशांत महासागर से। पनामा नहर दो महासागरों को जोड़ती है, अटलांटिक महासागर को प्रशांत महासागर से। नेक्स्ट चलेंगे दोस्तों हम लोग थर्टी नंबर क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन जनरल साइंस से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। चेचक के टीके की खोज किसने की थी? तो सही आंसर होगा एडवर्ड जेनर ने, यानी कि विकल्प नंबर सी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। आगे चलेंगे हम लोग फोर्टी नंबर क्वेश्चन की ओर। सरकारिया आयोग का संबंध बताना है दोस्तों। तो सरकारी आयोग का किससे संबंध है? केंद्र राज्य संबंधों से है। जो सरकारी आयोग दोस्तों बनाया गया था ये केंद्र राज्य संबंधों से संबंधित के लिए दोस्तों बनाया गया था। नेक्स्ट देखेंगे फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन, जो कि इस टेस्ट सीरीज का दोस्तों हमारा लास्ट क्वेश्चन होगा। क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय संसद के ऊपरी सदन को क्या कहा जाता है? तो क्या कहते हैं दोस्तों? लोकसभा। सॉरी दोस्तों, ऊपरी सदन पूछा जा रहा है तो हमारा आंसर होगा राज्यसभा। अब थोड़ा सा इसके बारे में दोस्तों डीपली चर्चा करते हैं, एक बार इसको मिटाएंगे पुनः आंसर करेंगे। भारतीय संसद के ऊपरी सदन को क्या कहा जाता है? तो राज्यसभा कहा जाता है, जो कि एक आ, जो कि एक अस्थायी सदन है, यानी राज्यसभा का विघटन नहीं किया जा सकता। और उनके प्रत्येक सदस्य का दोस्तों कार्यकाल छह वर्ष का होता है। ध्यान दीजिएगा, प्रत्येक सदस्य में नाम ले रहा हूँ, क्वेश्चन ऐसे भी पूछे जाते हैं।
इनके प्रत्येक सदस्य का कार्यकाल छः वर्ष का होता है और इन्हें अपनी सदस्य सदस्यता के लिए दोस्तों जो मिनिमम एज निर्धारित की गई है वो है तीस वर्ष। वहीं हम लोग लोकसभा के बारे में बात करें तो लोकसभा एक अस्थायी सदन है जिसका विघटन किया जा सकता है और इसकी सदस्यता दोस्तों मिनिमम मतलब 25 वर्ष होना चाहिए, यानी लोकसभा 25 वर्ष, राज्यसभा 30 वर्ष, राज्यपाल व राष्ट्रपति 35 वर्ष। आप लोग ध्यान रखेंगे। उसके बाद और भी हम लोग क्वेश्चंस के जरिए इनके इर्द गिर्द डीपली बात करते रहेंगे। तो ये थे दोस्तों हमारे 15 एमसीक्यू जिसको हम लोगों ने यहाँ पे सॉल्व किए हैं। उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोगों ने सॉल्व किए होंगे और देखे होंगे कि यहाँ से आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES से जुड़े हुए चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों हम नेक्स्ट टेस्ट सीरीज के साथ। Thanks for watching.